पिछले episode में आपने देखा कि ईशा और साहिल की शादी हो चुकी थी, लेकिन ईशा घर का एक भी काम नहीं करती थी। वनीता जब भी ईशा को काम सीखने का कहती तो ईशा ध्यान नहीं देती थी। साहिल भी ईशा को कुछ नहीं कहता था। एक दिन उनके घर एक लड़की आती है और साहिल को गले से लगा लेती है। ये देखकर ईशा को बहुत गुस्सा आता है। अब आगे।
अरे समीरा तुम? What a surprise.
हाँ साहिल, कैसे हो तुम? कौन है ये लड़की? अरे रिलैक्स भाभी, चिंता मत करो, आपकी ननद हूँ मैं। ये बात सुनकर ईशा के दिल को थोड़ी तसल्ली मिलती है। बेटा, ये मेरी भतीजी है। एक्चुअली मेरे एग्जाम चल रहे थे और शादी में आ नहीं पाई भाभी। समीरा गले लगकर अपनी भाभी ईशा से मिलती है। और बताइए बुआ जी, कैसे चल रहा है सब? आप सास बहू में बनती तो है ना? <laughs>
हाँ हाँ सब अच्छा है, बहुत अच्छा किया जो आ गई।
हाँ, लेकिन भाभी तो डर ही गई थी कि न जाने कौन लड़की आकर मेरे पति के गले लग गई। <laughs> वो तो है, डर तो लगता ही है। अरे चिंता मत करो, मेरा भाई ऐसा नहीं है, ये आपसे बहुत प्यार करता है। हाँ वो तो मैं जानती हूँ। समीरा और ईशा एक दूसरे के साथ बैठकर खूब बातें करते हैं। तेरे आने से तो रौनक हो गई समीरा, सच में। है ना बुआ जी, मैं हूँ ही ऐसी। तभी फिर से डोरबेल बजती है।
अरे अब कौन आया होगा?
शायद अभिषेक होगा, मैंने उसे बुलाया था, कुछ सामान मंगवाना था घर से। ईशा दरवाजा खोलती है। दरवाजे पर उसका भाई अभिषेक ही था और उसके हाथ में एक सूटकेस था।
नमस्ते आंटी जी, नमस्ते जीजू, कैसे हैं आप सब?
तभी अभिषेक और समीरा एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं। आओ बेटा, हम सब ठीक हैं। हेलो अभिषेक, मैं साहिल की कजिन समीरा हूँ।
ओह अच्छा, हेलो।
अंदर आ जाओ अभिषेक, बैठो तो सही।
नहीं बस मैं चलता हूँ। अरे साले साहब ऐसे नहीं जाना, अब तो खाना खा कर ही जाना है। आप भी तो ऐसे ही जिद करते हैं ना हमारे साथ। नहीं जीजा जी, अभी तो मुझे भूख ही नहीं है।
तो हम अभी कौन सा खिला रहे हैं, बैठ जाओ। शर्मा क्यों रहे हो? लगता है अभिषेक मुझसे शर्मा रहा है।
नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है।
अभिषेक वहां रुक जाता है। वहीं अभिषेक और समीरा के बीच आंखों ही आंखों में बातें होने लगती है और दोपहर के वक्त मौका मिलते ही समीरा अकेले में अभिषेक से उसका नंबर भी ले लेती है। मैं तुम्हें कॉल जरूर करूंगी। कितने शर्मीले हो तुम सच में।
ऐसी बात नहीं है, पहले कभी मिले नहीं है ना हम, तो बस हेजिटेशन हो रही है।
तो क्या हुआ, पहली बार भी तो होता है ना कुछ।
हाँ, चलो जाओ, कोई देख लेगा।
समीरा को भी अभिषेक काफी अच्छा लगा था। शाम को अभिषेक घर आ जाता है और समीरा उसी रात अभिषेक को कॉल करती है और यहीं से उन दोनों के बीच बातें शुरू हो जाती है। अगले दिन सुबह ईशा वेस्टर्न ड्रेस पहनकर कमरे से बाहर आती है। अरे बेटा, ये कैसे कपड़े पहने तूने? मम्मी आज मुझे दोस्तों के साथ पार्टी में जाना है। ये सब कपड़े तू कब लाई थी?
वो कल अभिषेक आया था ना, उससे मैंने यही मंगवाए थे, घर पर रखे थे सारे कपड़े। लेकिन कुछ और पहन ले बेटा, ये तो अच्छे नहीं लग रहे हैं। वहीं समीरा अपने कमरे में से ये सब देख रही थी, लेकिन वो चुप रहती है। लेकिन मम्मी, मैं मेरी पसंद के ही कपड़े पहनूंगी ना, चाहे किसी को अच्छे लगे या ना लगे। ठीक है, फिर टाइम से घर आ जाना। अभी तक तूने कुछ भी बनाना सीखा नहीं है। हाँ आ जाऊंगी। ईशा अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने चली जाती है। क्या बात है बुआ जी, आजकल आप परेशान सी लगती हैं। बेटा, ईशा को घर का कोई भी काम नहीं आता और ऊपर से सीखना भी नहीं है। अच्छा कोई बात नहीं, सीख जाएगी। भाभी थोड़ी मॉडर्न टाइप की है। बेटा मॉडर्न तो तू भी बहुत है, लेकिन मुझे तो लगता है तुझे सारा काम आता है। हाँ बुआ जी, आपको तो पता ही है ना मम्मी का स्वभाव, उन्होंने सब कुछ सिखा दिया। वही तो, लड़की को तो आना ही चाहिए, अभी से कुछ कह भी तो नहीं सकते, फिर साहिल को बुरा लगता है। आप चिंता मत कीजिए बुआ जी, धीरे धीरे भाभी को समझ में आ जाएगी। लेकिन समीरा नहीं जानती थी कि असल में ईशा ही जानबूझकर कोई काम नहीं करती थी। शाम हो जाती है और समीरा अपने घर वापस चली जाती है। थोड़ी देर बाद ईशा घर आती है। बेटा, मैंने तुझे कहा था ना जल्दी आ जाना, तू तो बहुत लेट आई है। मम्मी, अब आपसे थोड़ी ना पूछूंगी आने का, मैं बहुत थक गई हूँ, प्लीज मेरे लिए चाय बना दीजिए। बना कर लाती हूँ, साथ में खाने के लिए भी कुछ ले आना, मैं कमरे में जा रही हूँ, वहीं दे देना। बेचारी विनीता चुपचाप ईशा के लिए चाय बनाने चली जाती है। क्या करूँ, अगर ईशा को कुछ कहा तो साहिल नाराज हो जाएगा और साहिल की खुशी में ही मेरी खुशी है, ये तो सहना ही पड़ेगा। इसी तरह से ईशा अपनी सास पर हुक्म चलाती रहती थी और विनीता भी चुपचाप सारा काम कर देती थी। कुछ दिनों बाद, बेटा तेरी शादी को पाँच महीने हो गए हैं, तूने एक भी सब्जी बनानी नहीं सीखी अभी तक। मम्मी बस बहुत हो गया, मुझे नहीं सीखना, मैंने कह दिया ना आपसे, आपको करना है तो करो वरना नौकरानी लगा लो। बेटा ऐसी क्यों बात कर रही है? तो और मैं क्या करूं, मैंने साहिल से पहले कह दिया था कि मुझसे काम वाम नहीं होता और मुझ पर प्रेशर मत दो, वरना मैं घर छोड़कर चली जाऊंगी। नहीं नहीं बेटा, ऐसा मत कह, साहिल तुझसे बहुत प्यार करता है, वो तेरे बिना कैसे रहेगा? वो तो आप देखो ना, अगर आप अपने बेटे को खुश रखना चाहती हैं तो मुझे भी खुश रखना पड़ेगा। अब जाइए और आज मेरे लिए कोफ्ते बना लेना। ठीक है। बेचारी विनीता बहू के आने के बाद अपने ही घर में नौकरानी बनकर रह गई थी। कुछ दिनों बाद विनीता बात करने के लिए फिर से अपने बेटे के पास जाती है। साहिल बेटा, अब तो इतना टाइम हो गया है, तूने समझाया नहीं क्या ईशा को? वो घर की कोई जिम्मेदारी नहीं निभाती।
मम्मी, मैंने उसे कई बार कहा है, लेकिन अभी वो अपनी लाइफ जीना चाहती है।
तो लाइफ जीने के लिए कौन रोक रहा है, लेकिन कुछ तो जिम्मेदारी निभाए अपनी।
मम्मी, अगर आपसे नहीं होता तो आप बता दो, मैं कोई नौकरानी रख लूंगा।
बेटा नौकरानी भी सारे काम नहीं करती है, खुद को भी कुछ करना पड़ता है।
मैं धीरे धीरे ईशा को समझा रहा हूँ।
आजकल तो ईशा घर पर भी नहीं रहती, हर दूसरे दिन कहीं घूमने, कभी पार्टी करने, तो कभी कुछ जाती रहती है।
तो क्या हुआ मम्मी, उसकी उम्र है अभी, उसे जीने दो जिंदगी जैसे वो जीना चाहती है। कुछ गलत नहीं कर रही है वो, मैं मैं जानता हूँ उसे।
ठीक है, अगर तुझे सही लगता है तो। विनीता हर तरीके से अपने बेटे को समझाती है, लेकिन साहिल था कि मानने को तैयार ही नहीं था।
और विनीता बेचारी चुपचाप नौकरानी की तरह काम करती रहती और अपनी बहू का हुक्म मानती रहती। कुछ दिनों बाद ईशा गेस्ट रूम साफ कर रही थी। ये देखकर विनीता खुश हो जाती है। अरे वाह ईशा बेटा, आज तो तू खुद ही काम पर लग गई। आज मेरी कुछ फ्रेंड्स आने वाली है और आप है कि घर का ध्यान ही नहीं रखती। देखो कितनी मिट्टी हो गई है, मुझे ही साफ करना पड़ रहा है। बेटा मैं घर का सारा काम तो करती हूँ, तो कभी कभी डस्टिंग करना रह जाता है। आपसे तो ढंग से घर भी नहीं संभलता, तो मुझे तो करना ही पड़ेगा ना। तो क्या हुआ बेटा, ये भी तो तेरा ही घर है। मुझे भाषण मत दीजिए और आज कुछ अच्छा सा बना लेना। बेटा आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। लो जी, अब बहाना शुरू हो गया। आप दवाई ले लो, मैं पहले कह रही हूँ, मेरी फ्रेंड्स के सामने मेरी बेइज्जती नहीं होनी चाहिए। बेटा तू बाहर से कुछ मंगवा ले, सच कह रही हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है आज। बाहर से मंगवाने के लिए पैसे मुझे आप देंगी क्या? बस पहली बार मेरी फ्रेंड्स घर पर आ रही है और आप है कि। अरे अरे शांत हो जा, मैं बना दूंगी, गुस्सा मत कर। ईशा के कड़वे व्यवहार के आगे वनीता चुप हो जाती है और काम करने लग जाती है। थोड़ी देर में ईशा की तीन फ्रेंड्स घर पर आ जाती है और विनीता सबके लिए चाय लेकर आती है। अरे वाह ईशा, तेरी तो मौज है, परमानेंट नौकरानी रखी है तूने घर में। हमारे घर में तो है ही नहीं, खुद ही करना पड़ता है सब। ईशा की फ्रेंड्स की बातें सुनकर विनीता हैरान रह जाती है, क्योंकि उन सब ने विनीता को घर की नौकरानी समझ लिया था। बेटा, मैं इस घर की नौकरानी नहीं हूँ। तभी ईशा गुस्से से वनीता को देखती है और चुप रहने का इशारा करती है। आह, वो, अरे ये हमारे घर की मेंबर जैसी ही तो है, इन्हें नौकरानी कहकर मत बुलाओ, इनको बुरा लगता है। ईशा की ये बात सुनकर विनीता और भी हैरान थी कि ईशा अपनी फ्रेंड्स के सामने इस तरीके से पेश आ रही थी। तभी विनीता को बहुत गुस्सा आ जाता है। चलो नौकरानी जी बोल लेते हैं फिर, रिस्पेक्ट के साथ। <laughs> बस बहुत हो गया। अगले episode में हम देखेंगे कि क्या अब वनीता अपने सब्र का बांध तोड़कर ईशा को अच्छा जवाब दे पाएगी या फिर से उसके आगे चुप हो जाएगी। देखते रहिए सास नौकरानी और बहू रानी का अगला episode.